नमस्का एशनिस इंडिया में आपका स्वागत हैं में प्रिया आपके साथ कॉंग्रेस के राजसभा सांसद और पूर्व केंद्री वितमंत्री पीचिदंबरम ने कहा दोहजार चोईस लोकसोवा चुनाव की हवा का रुख भाजपा की तरफ है वह कभी भी चुनाव को हलके में नहीं लेती बाजपा चुनाव ऐसे लड़ती है जैसे कि वह आखरी लड़ाई हो हलाकि हमाएं दिशाब बदल सकती है लेकिन विपक्षी दलों को भाजपा की काबिलियत का एहसास होना चाहिए चिदम्रम ने पीटी आई को दिये इंटर्वियो में कहा चत्तिसगाड राजिस्थान और मद्रदेश विदासभा चुनाव में जीज से भाजपा को हिमत मिली है चत्तिसगाड और राजिस्थान में कांग्रेस की हार की उमीद नहीं थी नतीजे चिंता जनक है मुझे युश्वास है कि पार्टी नेत्रत और कमजोरियों को दूर करेगा लोगसभा चुनाओं के रे गडबंधन की तैयारियों पर चिदम्रम ने कहा कि इंडिया गडबंधन के नेताओं को ऐसे उमिदवारों की पहचान करनी होगी जो कम से कम 400 से 425 सीटों पर भाजबा का मुकाबला कर सके गडबंधन के नेताओं के प्रती लोगों की प्रतिक्रिया से पी एम का चेहरा तलाशने में मदद मिलेगी फिलाल इंडिया गडबंधन के लिए इससे भी जादा जरूरी काम लोकसभा चुनाओन चीतना है मुझे इंडिया गडबंधन की बेठक के दोरान होने वाली चल्चाओं के बारे में जानकरी नहीं है मुझे यकीन है कि उन्हें एहसास होगा कि चुनाओं से पहले केवल तीन मेहने बचे है चुनाओं में कांग्रेस की तरफ से जातीगत जंगर्णा को चुनाओी एजेंड़ा बनाने पर चुनाओं ने कहा ये एक जरूरी मुद्धा है लेकिन बेरोजगारी और मेहगाई इससे ज़्यादा गंबिर मुद्धे है ये दो मुद्धे लोगों को सबसे ज़्यादा अपिल करते है इसी के साथ बने रही है एशानी जिन्दा के साथ खाली बाद